Hello students, master in mathematics आप सभी लोगों का स्वागत करते हैं। आज से हम लोग एक नई series calculus of variation start करने वाले हैं और आज इस सीरीज़ का lecture number 1 होने वाला है। तो चलिए इस सीरीज़ का lecture number 1 स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, calculus of variation. ठीक है, सबसे पहले तो हमें डेफिनेशन को समझना पड़ेगा कि what is calculus of variation. Calculus of variation क्या है, इसके डेफिनेशन को समझे बिना हम लोग आगे नहीं समझ सकते चीज़ों को। तो चलिए देखते हैं कि इसकी डेफिनेशन हमें क्या कहती है। It is a field of mathematics. ये एक मैथमेटिक्स की वो फील्ड है जो वेरिएशंस का इस्तेमाल करती हैं। किन का इस्तेमाल करती हैं? वेरिएशन का इस्तेमाल करती हैं। और वेरिएशन क्या होते हैं? छोटे चेंजेस होते हैं, स्मॉल चेंजेस होते हैं। किसमें? function में और functional में। ठीक है, ताकि हम क्या फाइंड आउट कर पाएँ, मैक्सिमा और मिनिमा, किसका? फंक्शनल्स का। ठीक है, तो ये जिस जितनी भी चीज़ों को मैं अंडरलाइन किया हूँ, इस चीज़ को मैं आगे चल के अभी आज के ही लेक्चर में आपको क्लेरिफाई करूँगा कि ये चीज़ें क्या होती हैं, इनका क्या मतलब होता है, क्योंकि आप इनका मतलब ही नहीं समझ पाओगे तो डेफिनेशन ही नहीं समझ पाओगे। ठीक है, तो अभी आगे मैं इस चीज़ के बारे में बताता हूँ। एक और डेफिनेशन मैं लिख देता हूँ क्योंकि किसी किसी बुक में आपको वो डेफिनेशन देखने को भी मिल जाएगी। सिमिलरली है, बस कहने का थोड़ा सा तरीका बदला है, पर बात वही है। ठीक है, रिश्ता वही है, सोच नहीं है यहाँ पे। ठीक है, तो देखते हैं डेफिनेशन क्या कहता है। तो दूसरी डेफिनेशन कुछ इस तरीके से कहती है कि it is the field of a mathematics. ये मैथमेटिक्स की वो फील्ड है जो कंसर्न है। किसके लिए कंसर्न है? कि उसमें स्ट्रीमल प्रॉब्लम सॉल्व की जाए, स्ट्रीमल प्रॉब्लम सॉल्व की जाए। स्ट्रीमल प्रॉब्लम का मतलब होता है, स्ट्रीम का मतलब होता है एंड वाले पॉइंट, या तो वो मैक्सिमा होगा एंड पॉइंट या मिनिमा होगा। ठीक है, तो एंड पॉइंट स्ट्रीमल प्रॉब्लम होगा किसके लिए? functional के लिए, जिसका domain क्या होगा, जिसके domain में एडमिसिबल function होंगे। ठीक है, क्या होंगे? function होंगे। वो function कैसे? एडमिसिबल, एडमिसिबल मतलब अलाउड, जो उसमें सेटिस्फाई होंगे, ये होता है एडमिसिबल का मतलब। ठीक है, और domain का यहाँ पे एक मतलब आपको दिक्कत कर रहा होगा, स्ट्रीमल प्रॉब्लम का मतलब आप समझ गए, जहाँ पे मैक्सिमा और मिनिमम वैल्यू प्रॉब्लम होती है वो। ठीक है, और functional को हमें यहाँ पे देखना ही था। तो अब इन सारी चीज़ों का मतलब हम देखते हैं एक एक करके। सबसे पहले तो हम समझते हैं कि what is function. ठीक है, function क्या है, इस चीज़ को हम लोग समझते हैं। अब यहाँ पे आप देखो, आपने 11th क्लास में function की स्टार्टिंग आपसे हो गई थी। ठीक है, आपको समझाना शुरू हो गया था स्कूल लेवल्स में कि व्हाट इज़ function. तो function इज़ पर्टिकुलर आपको एक सिंपली क्या समझाया जाता था कि एक ऐसी मशीन होती थी कि जिसमें आप इनपुट देते थे, ठीक है, और आपको क्या मिलता था बदले में, आउटपुट मिलता था। वही एक function होता था। जैसे कि आ, एक्स स्क्वायर है, ठीक है, ये एक टाइप का function है। इसमें आप इनपुट दोगे x is equal to one, तो आउटपुट आपको यहाँ पे जो एफ एक्स होगा वो वन आ जाएगा। इनपुट अगर आप टू दोगे तो आउटपुट आपको क्या मिल जाएगा, फोर मिल जाएगा। इनपुट अगर आप थ्री दोगे तो आउटपुट आपको क्या मिल जाएगा, नाइन मिल जाएगा। तो ये function होता था जिसमें इनपुट्स होते थे, एक ऐसी मशीन होती थी function जिसमें अगर आप इनपुट डालते हो तो आपको क्या मिलता है, आउटपुट मिलता है, ठीक है। तो function आप क्लियरली समझ चुके हो, एक तरीके का रिवीजन था बेसिकली, आपको तो पता ही होगा कि function क्या होता है, पर functional समझने से पहले function समझना ज़रूरी है। तो ये होता है function की ओवरऑल जो बेसिक होती है चीज़ें, ठीक है। फिर उसमें जो है तीन पार्ट्स आपने देखे थे, domain, ठीक है, कोडोमेन, और उसके बाद होता था रेंज। domain का मतलब क्या है, जितने भी एडमिसिबल इनपुट्स होते थे, एडमिसिबल का मतलब जो उस function को सेटिस्फाई कर रहे होंगे, जो वो चीज़ कर रहे होंगे, ठीक है, जो गिवन कंडीशन को फॉलो कर रहे होंगे। तो जितने भी एडमिसिबल मतलब समझ लो कि जितने भी पॉसिबल इनपुट्स हमारे पास थे, जितने भी टोटल इनपुट्स थे, वो होता था domain, ठीक है। तो आप यहाँ पे ये domain का मतलब यहाँ पे समझ गए, ठीक है। अब देखते हैं कि को रेंज क्या होती है सबसे पहले, ठीक है। जैसे कि अगर आप कोई भी सेट यहाँ पे ले लो, ठीक, इसमें मैंने एलिमेंट डाल दिया वन टू थ्री और फोर, ये सेट का नाम दे दिया मैंने ए और इस सेट का नाम दे दिया मैंने बी, ठीक है। इसमें भी एलिमेंट वन टू थ्री फोर हैं, सेम है, जो चलो इसका नाम वही ए ही रख देता हूँ मैं, ठीक है। तो इसमें कुछ ऐसा मैं कर देता हूँ कि एक ऐसा जो है function मैं बना दूँ कि वन इसके साथ लिंक्ड है, टू इसके साथ, थ्री के साथ लिंक्ड है और थ्री फोर के साथ लिंक्ड है। तो यहाँ पे आपका जो domain होगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो क्या होगा, वन टू थ्री। ये जो है चीज़ों को जो सेटिस्फाई कर रहा है, जो इनपुट हमें चाहिए वो हमें क्या क्या दे रहा है, वन टू थ्री दे रहा है, ठीक है। रेंज कहाँ तक जा रही है हमारी, टू थ्री और फोर, तो रेंज हमारी टू थ्री फोर है। को domain का मतलब क्या होता था, को domain का मतलब बेसिकली ये होता था आ, कि जो है वैसे तो ये हो जाएगा आपका फोर, कोई भी यहाँ पे लिंक करा देते हैं, ठीक, और यहाँ पे एक और एलिमेंट यहाँ पे फाइव ऐड कर देते हैं, ठीक है, वरना function की डेफिनेशन ही नहीं फॉलो होगी, रिलेशन बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक फोर को भी लिंक करा देता हूँ, तो domain आपका वन टू थ्री फोर हो गया और रेंज हो गई one two three one two three four, ठीक है। अब जो को domain है, को domain है मतलब जितने पॉसिबल आउटकम आ सकते थे, आउटकम क्या क्या आ सकते थे, वन टू थ्री फोर या फाइव, ये सारे आउटकम्स आ सकते थे। तो बेसिकली ये हो गया आपका function, और जिसमें को domain, रेंज, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब चलते हैं कि functional क्या है। ये रहा ना आपका टर्म functional. तो functional का मतलब क्या होता है देखते हैं।
तो functional की जो डेफिनेशन है ये बुकिश डेफिनेशन है। क्या कहती है, पहले बुक बुकिश डेफिनेशन को देखते हैं, फिर मैं बताता हूँ ऐसे नॉर्मली क्या आप कह सकते हो। एक ऐसी क्वांटिटी जो डिटरमाइन होती है बाय वन और सेवरल function, एक या एक से ज़्यादा functions की वजह से डिटरमाइन होती है, दैट इज़ द क्वांटिटी, एक ऐसी क्वांटिटी जिसका domain set of all admissible function होता है। ठीक है, एडमिशन एडमिसिबल function का मतलब क्या होती है, जो गिवन कंडीशन को सेटिस्फाई करे। जैसे मैंने बताया था, जो चीज़ों को सेटिस्फाई करेगी वो होगा आपका एडमिसिबल function, और उसका रेंज और codomain set of real number आने वाला है। ठीक है, तो वैसे नॉर्मली ये तो बुकिश डेफिनेशन हो गई जो आपको लिखनी होती है जब भी आपसे कोई पूछता है। बेसिकली functional क्या होता है, ये एक ऐसा function होता है, function आपको पता है क्या होता है, तो ये ये भी एक function होता है, लेकिन बस फ़र्क इतना है कि ये एक ऐसा function है जिसका ये जो domain है, जैसे domain वन टू थ्री आ रहा था, पर इसका domain एक function होगा। ठीक है, इसका domain ही एक function होगा, समझ गए। तो यहाँ तक कोई चीज़ें, किसी चीज़ में दिक्कत नहीं होगी, function और functional आप क्लियरली समझ गए हो। तो आप यहाँ पे क्या है, एडमिसिबल समझ गए, function समझ गए, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू आपको पता ही है स्ट्रीमल होती है, functional भी आप समझ गए। स्ट्रीमल प्रॉब्लम क्या होती है, जो मैक्सिमा आर मिनिमम होती है, functional यहाँ पे हो ही गया, मैक्सिमा मिनिमा functional और function हो गया। ठीक है, वेरिएशन का मतलब होता है बदलाव, उसके बारे में भी आपको मैं अभी बताऊंगा वीडियो के एंड में, पर देखते रहिए उसको। तो वेरिएशन का मतलब होता है स्मॉल चेंज, अभी आप यही समझिए। तो डेफिनेशन calculus of variation की क्या हो गई, ये एक ऐसी मैथमेटिक्स की फील्ड है जिसमें वेरिएशन होता है, मतलब छोटे छोटे चेंजेस होते हैं function में और functional में। ठीक है, अब function की जो domain होती है वो function होती है, अगर उसमें मैं थोड़ा सा बदलाव करूँगा, मतलब domain में जो functional का domain एक function होता है उसमें थोड़ा सा भी मैं बदलाव करूँगा तो उसके functional में भी बदलाव होगा, और इस बदलाव से हमें मैक्सिमा और मिनिमा मिलेगा उस functional का। यही होता है calculus of variation. तो पूरी calculus of variation में हम बस यही करते हैं। तो इस वेरिएशन करते हैं functions में, तो functional में भी वे, वे, वेरी देखने को मिलता है, और उससे फिर हम लोग मैक्सिमा मिनिमा फाइंड कर पाते हैं किसी भी दिए हुए functional की। बस यही होता है calculus of variation. अब हम जो है functional को थोड़ा सा मैथमेटिकली देख लेते हैं। तो बेसिकली है तो ये function, मान लेते हैं वो function है आई, ठीक है, कहाँ से कहाँ तक, ए से सेट ऑफ रियल नंबर से। ठीक है, मैंने कहा ना कि रेंज और जो domain है वो सेट ऑफ रियल नंबर है, और मैंने बोला था कि उसका जो domain होगा वो एडमिसिबल function होगा, मतलब जो कंडीशन को सेटिस्फाई करे, यही होता है एडमिसिबल का मतलब। तो इसका मतलब जो ये ए है वो ए का मतलब क्या है, set of all admissible function, ठीक है, ये set of all admissible function हो गया, ये आपका functional है, ठीक है, और ये आपको पता ही है कि सेट ऑफ रियल नंबर होता है, ठीक। यहाँ पे I hope कोई दिक्कत आपको नहीं है। अगर मैं यहाँ से कोई एलिमेंट उठाता हूँ, ठीक है, यहाँ से मैं कोई एलिमेंट उठाता हूँ तो वो इस फॉर्म का होगा। किस फॉर्म का होगा? एफ एक्स फॉर्म का होगा। एफ एक्स कहाँ से बिलोंग करेगा? इस ए से बिलोंग करेगा। क्यों? क्योंकि एफ एक्स एक function है, क्योंकि मैंने बोला है कि A set of all admissible function है, तो ए जो सेट है ओवरऑल वो सेट function का ही तो सेट है। तो इसका मतलब अगर उसमें से मैं कुछ चीज़ उठाता हूँ, कुछ एलिमेंट उठाता हूँ, तो तो वो ऑटोमेटिकली एक function ही वहाँ से निकल के आएगा, ठीक है। और उस एफ एक्स के साथ एक एक्स्ट्रा कंडीशन ये भी होगी। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है कि वो function क्या ऐसा होना चाहिए, कंटिन्यूस होना चाहिए, और प्लस साथ ही साथ वो क्या होना चाहिए, डबल डिफरेंशिएबल भी होना चाहिए, ठीक है, डबल डिफरेंशियल function होना चाहिए। तो यहाँ पर आपका ये चीज़ हो गई। आपको मालूम है कि जो function होता था उसके अगर मैं जो सेट से एलिमेंट्स उठाता था तो वो एक्स होता था, और जब वो function लगता था तो वो एफ एक्स आ जाता था, जो कि हमारा वाई कहलाता था। functional में क्या है? functional में मैंने अभी आपको बताया कि मैंने एक आई लिया है जो कि एक functional है ए से रेशनल नंबर के लिए, ठीक है, ए से रेशनल नंबर के लिए लिया। तो इस चीज़ को कैसे दिखा सकता हूँ मैं? जैसे इसमें क्या होता था कि अगर एफ आप ए से बी की तरफ दिखाते थे और आपने एक एक्स लिया जो ए में बिलोंग करता था, तो ये function निकल के आएगा एफ एक्स, जो कि कहाँ जाएगा, बी में आपका जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही यहाँ पर है, क्योंकि ए से तो आप निकालोगे एक function ही ना, मतलब एक एफ एक्स निकालोगे, एक function निकालोगे, क्योंकि A set of all admissible function है। तो बेसिक यहाँ से अगर आप इस function को अब बनाएं तो आई वाई एक्स हो जाएगा, इज इक्वल टू ए से बी इंटरवल में जाएगा, ठीक है, और वो जो functional होगा यहाँ पे जो functional आएगा, ठीक, एक्स वाई और वाई के एक डेरिवेटिव का होगा, और ये डी एक्स होगा, ठीक है। ये इंटरवल एक्स का लेंगे क्योंकि हम डिफ्रेंशिएट यहाँ पे जो डी एक्स है, ठीक है, ये एक्स के रिस्पेक्ट में हम लोग कर रहे हैं इंटीग्रेट, तो ए से बी जाएगा, जो ये लिमिट होगी वो एक्स, एक्स की आएगी। तो बेसिकली यही चीज़ आपकी हो जाती है यहाँ पे, ये आपका एक functional है यहाँ पे ये। और जैसे ही आप इस चीज़ को सॉल्व करते हैं तो आपके पास एक मैक्सिमम या एक मिनिमम वैल्यू आएगी जो कि ये चीज़ से डिनोट की जाएगी, ठीक है। तो जैसे कि आपको मालूम है कि एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाली जाती थी दो पॉइंट के बीच में, दो पॉइंट के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकाली जाती है, वो आप जानते ही हो। लेकिन अगर functional में निकालना हो दो पॉइंट की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस तो कैसे निकालते हैं? जैसे मान लीजिए एक पॉइंट हमने ले लिया पी, और X one Y Y one हो गया, और दूसरा मैंने पॉइंट ले लिया Q X two Y two ले लिया, ठीक है। अगर इन दो पॉइंट का हमें शॉर्टेस्ट डिस्टेंस निकालनी है तो हम इसको अगर functional में दिखाना हो तो कैसे दिखाते हैं, तो ये हो जाएगा आपका वाई आई वाई एक्स, ठीक है, और ये इंटीग्रेशन हो जाएगा x one to x two, क्योंकि आप एक्स यहाँ पर हमारा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और जो functional आएगा इस केस में वो आएगा one plus y dash whole square, ठीक, अंडर रूट के अंदर यहाँ पे हो जाएगा। इसका डेरिवेशन मैं करके आपको दिखाऊंगा अभी आगे के वीडियो लेक्चर में, जब मैं लेके आऊँगा कि दो पी दो पॉइंट के बीच की शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, तो उसमें मैं आपको सॉल्व करके ये चीज़ दिखाने वाला हूँ। तो अभी आप बेसिक समझ लो कि इस तरीके से कुछ होता है, क्योंकि अभी तो हम डेफिनेशन की बात कर रहे हैं, जब तक डेफिनेशन नहीं समझ में आएगी तो आगे की चीज़ें कैसे समझ में आएंगी। तो वो छोटे छोटे पॉइंट्स आपको समझने अभी ज़रूरी हैं, क्रूशियल हैं। तो ये चीज़ आपको दिख जाएंगी, जहाँ पर आपको पता है कि वाई डैश का कम क्या मतलब होता है, D Y by D X होता है, ठीक है। I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर है। यहाँ पे एक्स आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और वाई डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक, क्योंकि दिख रहा है ना, ये जब कोई चीज़ ऐसे लिखी जाती है तो एक्स इंडिपेंडेंट वेरिएबल है और वाई हमारा डिपेंडेंट वेरिएबल है, ठीक है। I hope यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई। बात करते हैं हम लोग वेरिएशन की, ठीक है। वेरिएशन का मतलब क्या होता है? स्मॉल चेंज, छोटा सा चेंज। अगर आपने जैसे functional होता है कि ठीक है, functional का जो domain होता है वो तो एक function होता है। जैसे इस चीज़ को पहले वो भूल जाओ अभी कुछ देर के लिए, अभी आप नॉर्मल चलो। जैसे आप x में छो, छोटा सा भी चेंज करते थे तो वाई एक्स में चेंज होता था, ठीक है। अगर आपने x में डेल्टा x कुछ जोड़ दिया तो y में जो यहाँ पे वैल्यू पुट हो जाएगी x प्लस डेल्टा x हो जाएगी और आपको एक दूसरी कोई वैल्यू यहाँ पर देखने को मिलेगी। तो इसी के अकॉर्डिंग चेंज होता है। तो जो आई वाई एक्स है, ये जो एक functional है, जो function, तो इसका एक function जब चेंज होगा तभी तो ये functional चेंज होगा। तो वेरिएशन होने के लिए, छोटा सा चेंज होने के लिए अगर function में कोई चेंज होता है तो हमारे functional में भी हमें एक चेंज देखने को मिलेगा। तो यहाँ से आप नोट कर सकते हो कि जो नेसेसरी कंडीशन है कि आपको स्ट्रीमम पॉइंट मिल जाएगा, स्ट्रीमम का मतलब है मैक्सिमम या मिनिमम, तो उसके लिए आपको जो चेंज इन आई होगा वो जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो delta I is equal to zero हो जाना चाहिए। ये आपकी नेसेसरी कंडीशन है किसी भी functional के लिए कि उसके पास स्ट्रीमम हो। मतलब अगर ये कंडीशन है तभी स्ट्रीमम होना पॉसिबल है। अगर ये कंडीशन ही नहीं बनेगी तो आप वहीं पे छोड़ दोगे, कह दोगे कि वहाँ पे स्ट्रीमम आपको नहीं मिल पाएगा, ठीक है। अब कुछ लोग बात करते हैं यहाँ पर वेरिएशन, Variational Problem की।
ठीक है, तो कुछ लोग पूछते हैं कि Variational Problem क्या होती है। तो variational problem is nothing but definition इसकी ये कहती है कि variation problem is which define maximum और minimum for a given functional. ठीक है, ये क्या डिफाइन करती है, मैक्सिमा डिफाइन करती है या मिनिमा डिफाइन करती है किसी दिए हुए functional, जो भी funnctional हमें वहाँ पे गिवन होगा, उस केस में हमें गिवन होगा, तो वो अगर हमें वहाँ पे मैक्सिमा मिनिमा डिफाइन होके हमें मिल जाए तो वो वेरिएशनल उस उन टाइप्स के प्रॉब्लम को हम लोग Variational Problem बोल देते हैं। तो ये काफ़ी क्वाइट सिंपल था। तो बेसिकली अब आप समझ गए हो कि क्या क्या चीज़ें होती हैं। तो आज के आपने लेक्चर में क्या देखा कि what is calculus of variation, किस टाइप से उसकी definition लिख लिख सकते हैं, function क्या होता है, functional क्या होता है, domain क्या है, कैसे रेंज है, functional को आप मैथमेटिकली कैसे लिख सकते हो, और Variational Problem क्या होती हैं। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने आज के लेक्चर में सीखी। तो इसी के साथ लेक्चर वन ख़त्म होता है C O V calculus of variation का। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।